जय हिंद साथियों, आप सभी का आज के इस नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है दोस्तों आप सभी दोस्तों बहुत ही बेहतर, ज़बरदस्त, शानदार, जिंदाबाद होंगे। तो दोस्तों एक बार आप सभी प्यारे दोस्त फिर से दोस्तों निरंतर आप अपनी क्लास में जुड़े हुए हैं और आज एक बार फिर से दोस्तों आप लोग क्लास में आ जाएंगे, क्योंकि आज का सेशन भी दोस्तों पिछली क्लास की तरह बेहद शानदार और दोस्तों ज़बरदस्त रहने वाला है। तो आ जाइएगा। और आज के दोस्तों इस भारतीय इतिहास चैप्टर में दोस्तों हम पढ़ने वाले हैं आधुनिक भारत का इतिहास, जो कि हमारे दोस्तों इतिहास को दोस्तों तीन भागों में बांटा गया है। आज हम दोस्तों उसके तीसरे भाग में पढ़ेंगे आधुनिक भारत का इतिहास, जिसमें से दोस्तों हमारा टॉपिक जो आज का रहेगा वो रहेगा भारत में यूरोपीय व्यापारिक कंपनियों के आगमन के बारे में। तो एक बार सभी प्यारे दोस्त जल्दी से वीडियो को शेयर कर देंगे और जो लोग अभी तक दोस्तों क्लास में नहीं आ पाए हैं तो एक बार आप लोग वीडियो को शेयर करके दोस्तों सभी प्यारे दोस्तों को क्लास में बुला लीजिएगा कि आप लोगों की क्लास दोस्तों रोजाना आठ बजे teaching with Anand Chauhan channel पर होती है। तो एक बार आप सभी प्यारे दोस्त जल्दी से जुड़ जाएंगे। और यह दोस्तों बुक आपके लिए स्पेशल UP Police Constable के सिलेबस के आधार पर, जो कि आपके दोस्तों कहां कहां से क्वेश्चंस मैक्सिमम यानी आपके क्वेश्चन जो हिस्ट्री से बनते हैं वो किन किन टॉपिकों से बनते हैं, कौन कौन से क्वेश्चन बनते हैं, वो दोस्तों इस बुक में दोस्तों सारे पॉइंट्स आप लोगों के दिए गए हैं। तो यह दोस्तों बुक जो है आपकी महत्वपूर्ण बुक रहेगी। तो एक बार आप सभी प्यारे दोस्त जल्दी से दोस्तों आ जाएंगे, क्योंकि इस चैनल पर दोस्तों आपको सभी ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम बुक का दोस्तों सॉल्यूशन करवाया जाता है। तो जल्दी से आ जाएंगे दोस्तों, क्लास में जुड़ेंगे और इसके बाद दोस्तों क्लास को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों जो लोग कह रहे हैं कि सर मुझे इस बुक का PDF चाहिए, तो दोस्तों आपको Yellow Book, Static GK और आपका सामान्य ज्ञान उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की ऑब्जेक्टिव बुक और आपकी दोस्तों ये खाकी बैच की जो हम आपको बुक का सॉल्यूशन करा रहे हैं, और साथ ही साथ दोस्तों RWA की सामान्य ज्ञान हिंदी का भी दोस्तों PDF मैं आपको ऑलरेडी टेलीग्राम ग्रुप पर दोस्तों प्रोवाइड करा चुका हूं। आपकी दोस्तों Hindi, yellow book, static GK, UP police constable GK और साथ साथ RWA सामान्य ज्ञान की ग्यारह हज़ार प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चनों की दोस्तों पुस्तक है, उन सभी का दोस्तों आपका PDF टेलीग्राम पे आपको डाल दिया। आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दोस्तों वहाँ से आपको फाइल में जाकर, लोग कहते हैं कि सर मुझे टेलीग्राम में PDF नहीं मिला है, तो आप दोस्तों फाइल में जाकर टेलीग्राम के PDF को सभी PDF आप लोग फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं अपने टॉपिक पर। तो टॉपिक है दोस्तों हमारा आधुनिक भारत का इतिहास। तो पहला पॉइंट इसमें हम पढ़ेंगे दोस्तों यूरोपीय कंपनियों के आगमन के बारे में। तो चलिए दोस्तों वीडियो को आप लोग शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए पहला पॉइंट दोस्तों इसमें दिया गया है कि सर्वप्रथम चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा। अब Vasco da Gama, Vasco da Gama कौन था दोस्तों? आप सभी को पता है भारत की खोज किसने की थी दोस्तों? वास्को डी गामा ने। तो सर्वप्रथम दोस्तों चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी को वास्को डी गामा पुर्तगाल से समुद्र के रास्ते चलकर केरल के कालीकट के तट पर पहुंचा। कब दोस्तों पहुंचा? चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में।
उसके बाद दोस्तों फ्रांसिस्को द अल्मीडा भारत में 1505 ईस्वी में प्रथम पुर्तगाली वायसराय बनकर आया। क्वेश्चन एग्जामिनर पूछ सकता है कि बताइएगा कि प्रथम पुर्तगाली वायसराय बनकर कौन आया, या पूछा जा सकता है कि भारत में 1505 ईस्वी में प्रथम पुर्तगाली वायसराय बनकर कौन आया, तो फ्रांसिस्को द अल्मीडा। कहाँ पर आया था दोस्तों? भारत में। कब आया था? 1505 ईस्वी में। और वह कहाँ का निवासी था दोस्तों? पुर्तगाल का। क्लियर। चलिए अगला है दोस्तों 1510 ईस्वी में अल्बुकर्क ने बीजापुर के यूसुफ आदिल शाह से गोवा जीता। अल्बुकर्क जो था दोस्तों उसने बीजापुर के जो बादशाह थे यूसुफ आदिल शाह, इनसे दोस्तों युद्ध करके दोस्तों बीजापुर के यूसुफ आदिल शाह से दोस्तों गोवा इन्होंने जीत लिया था। कब? 1510 ईस्वी में। नेक्स्ट दोस्तों पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में नीनू दी कुन्हा गवर्नर बना था। पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में नीनू दी कुन्हा वहाँ का दोस्तों गवर्नर बना। और उसके बाद 1542 से 1545 ईस्वी में मार्टिन अल्फांसो डी सूजा वहाँ का दोस्तों गवर्नर बना। नेक्स्ट है दोस्तों तंबाकू की खेती और जहाज निर्माण एवं प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत पुर्तगालियों ने की थी। एक ये पॉइंट आपके लिए दोस्तों बेहद इंपॉर्टेंट रहता है, आपको इसको नोट करना है, अपनी कॉपी में पॉइंट बनाकर लिख लीजिएगा कि बताइएगा तंबाकू की खेती का निर्माण सर्वप्रथम किसने किया था, यूनानियों ने या दोस्तों पुर्तगालियों ने? तो आपका आंसर हो जाएगा कि पुर्तगालियों ने। जहाज निर्माण का श्रेय किसे जाता है? पुर्तगालियों का। प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत किसने की थी? पुर्तगालियों ने। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। अगले पॉइंट की ओर चलते हैं। अगला पॉइंट है दोस्तों कि डचों ने भारत में पहली फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित की थी? दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइएगा डचों ने अपनी भारत में पहली फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित की थी? तो याद रखिएगा मछलीपट्टनम, याद रखिएगा इसका नाम मछलीपट्टनम में दोस्तों डचों ने भारत में पहली बार दोस्तों अपनी फैक्ट्री स्थापित की। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइएगा पुर्तगालियों ने अपनी पहली व्यापारिक कोठी कहाँ पर खोली थी? कौन सी दोस्तों कोठी? व्यापारिक कोठी किसने? पुर्तगालियों ने। पूछा जाता है कि पुर्तगालियों ने अपनी व्यापारिक कोठी कहाँ पर खोली थी? सबसे पहले व्यापारिक कोठी कहाँ पर खोली थी दोस्तों? तो याद रखिएगा व्यापारिक कोठी कहाँ पर खोली थी दोस्तों? इन्होंने यह कोठी कोचीन में खोली थी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है आपके एग्जाम के लिए, इसको आप लोग चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, चाहे तो दोस्तों अपनी कॉपी में नोट बना के लिख लीजिएगा कि अब व्यापारिक कोठी पूछा जाता है कि पुर्तगालियों ने अपनी पहली व्यापारिक कोठी कहाँ पर स्थापित की या कहाँ पर खोली, तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका कोचीन। याद रखिएगा, मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, व्यापारिक कोठी कहाँ पर खोली थी पुर्तगालियों ने? कोचीन में। चलिए अगले पॉइंट पे चलते हैं। अगला है दोस्तों मुगल दरबार में आने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था दोस्तों? ये आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि यह एसएससी के जितने भी अभी तक एग्जाम हुए हैं, चाहे एसएससी हो, चाहे स्टेट पुलिस हो, चाहे आपका दोस्तों रेलवे का एग्जाम हो, तो ये सभी में दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है, रिपीटेड होते क्वेश्चन है, तो आपको याद रखना है मुगल दरबार में आने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था दोस्तों? कैप्टन हॉकिंस था, जो कि आपके लिए दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। मुगल दरबार में आने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था दोस्तों? कैप्टन हॉकिंस था। चलिए अगले पॉइंट की ओर चलते हैं दोस्तों। दोस्तों एक पॉइंट याद आया डचों से कि डचों ने जो अपनी भारत में जो दोस्तों पहली फैक्ट्री खोली थी वो तो दोस्तों मोस्टली पट्टनम में खोली थी। और दोस्तों एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है कि बताइएगा डचों की दूसरी व्यापारिक कोठी कहाँ पर स्थापित हुई थी। यदि ये तो आपकी पहली फैक्ट्री हो गई, दूसरी यदि फैक्ट्री की बात की जाए कि बताइए डचों ने अपनी दूसरी फैक्ट्री दोस्तों कहाँ पर स्थापित की थी, दूसरी फैक्ट्री, तो दूसरी फैक्ट्री आप क्या बताएंगे? तो दूसरी फैक्ट्री जो है दोस्तों इन्होंने कहाँ पर खोली थी? दूसरी फैक्ट्री इन्होंने अपनी पुलिकट में स्थापित की थी। कहाँ पर दोस्तों स्थापित की थी? पुलिकट में, याद रखिएगा पुलिकट में स्थापित की। ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों। पहली फैक्ट्री मछलीपट्टनम में डचों ने अपनी स्थापित की और डचों ने दूसरी फैक्ट्री पुलिकट में स्थापित की। और यदि पूछ दीजिए कि पुर्तगालियों ने अपनी पहली व्यापारिक कोठी कहाँ स्थापित की, तो वो दोस्तों उन्होंने कोचीन में स्थापित की। क्लियर? तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, आपको याद रखना है। चलिए अगला पॉइंट है, मुगल दरबार में आने वाला प्रथम अंग्रेज कैप्टन हॉकिंस था, जो दोस्तों जेम्स प्रथम के राजदूत के रूप में जहांगीर के दरबार में पहुंचा था। कहाँ पहुंचा था दोस्तों? जेम्स प्रथम के राजदूत के रूप में जहांगीर के दरबार में पहुंचा। उसके बाद दोस्तों अगला पॉइंट दिया गया है कि 1615 ईस्वी में सर थॉमस रो को जहांगीर के दरबार में पहुंचा। कब पहुंचा था दोस्तों? 1615 ईस्वी में, 1615 ईस्वी में सर थॉमस रो जहांगीर के दरबार में पहुंचा। और फर्खू, फर्रुखसियर जो था दोस्तों वह 1717 ईस्वी में 3000 रुपये वार्षिक कर के बदले कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा में व्यापारिक दोस्तों अधिकार प्रदान किया। किसने? फर्रुखसियर ने। 3000 रुपये वार्षिक कर के बदले कंपनी को बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा के व्यापारिक अधिकार प्रदान किया। नेक्स्ट है दोस्तों 1632 ईस्वी में गोलकुंडा बंदरगाह पर मुक्त व्यापार की छूट मिली। ये इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए। कहा जाता है कि बताइए गए कि गोलकुंडा बंदरगाह पर मुक्त व्यापार की छूट कब मिली, तो आपका आंसर होना चाहिए 1632 ईस्वी में। अगर एग्जामिनर दोस्तों आपसे थोड़ा सा अगर हटके यदि क्वेश्चन पूछ दे कि बताइएगा कि डेनमार्क को ईस्ट इंडिया कंपनी, डेनमार्क की ईस्ट इंडिया कंपनी कब बनी, तो याद रखिएगा ईस्ट इंडिया कंपनी कब बनी, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है 1616, इसको लगाएंगे इंपॉर्टेंट क्योंकि आपके एग्जाम का आया हुआ क्वेश्चन है। 1668 में दोस्तों फ्रांसीसियों ने अंग्रेज औरंगजेब से फरमान प्राप्त करके सूरत में दोस्तों पहला कारखाना खोला। पूछा जाता है कि औरंगजेब से फरमान प्राप्त करने के बाद फ्रांसीसियों ने अपना पहला कारखाना कहाँ पर खोला था? सूरत में खोला था। कहाँ पर खोला था दोस्तों? इन्होंने अपना पहला कारखाना दोस्तों कहाँ खोला था? सूरत में खोला था। एक दोस्तों क्वेश्चन आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए भारत आने वाला पहला अंग्रेजी जहाज कौन था दोस्तों? भारत, इसको देखो आप लोग नोट कर लीजिएगा अपनी कॉपी में, आपको जो कुछ एडिशनल पॉइंट जो बताए जाते हैं उनको आपको कॉपी में नोट करना रहता है, क्योंकि वो ऐसे पॉइंट होते हैं जो कि आपको किसी बुक में भी नहीं मिलेंगे।
याद रखिएगा, भारत आने वाला पहला जहाज, भारत आने वाला पहला अंग्रेजी जहाज, भारत आने वाला पहला अंग्रेजी जहाज कौन सा था? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। पहला अंग्रेजी जहाज, पहला अंग्रेजी जहाज कौन सा था? आंसर करेंगे, यदि आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में आंसर बताएंगे सभी प्यारे दोस्त। भारत आने वाला पहला अंग्रेजी जहाज कौन सा था? तो याद रखिएगा रेड ड्रैगन। कौन सा था दोस्तों? Red dragon. Red dragon जो था दोस्तों यह भारत आने वाला पहला अंग्रेजी जहाज था। भारत आने वाला पहला अंग्रेजी जहाज कौन था दोस्तों? Red dragon. Clear दोस्तों, यहाँ तक की बातें आपको दोस्तों बिल्कुल आसान तरीके से समझ में आ चुकी होंगी। चलिए अगले पॉइंट की ओर चलते हैं दोस्तों, अगले पॉइंट की ओर चलते हैं। बाद दोस्तों यहाँ पर एक पॉइंट दिया गया महत्वपूर्ण तथ्य, इनको आप लोग तो नोट करना ही रहता है, इनको तो आपको दोस्तों कंपलसरी नोट करना ही रहता है। ये दोस्तों हमेशा के लिए दोस्तों एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन आपको महत्वपूर्ण तथ्य में दोस्तों आप लोगों को दिए जाते हैं। यहाँ से एक एक प्रश्न दोस्तों आपके लिए रामबाण होगा। पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन कैसे करेगा एग्जामिनर, सुनिएगा। भारत आने वाला पहला पुर्तगाली कौन था? पहला क्वेश्चन, तो आपका आंसर हो जाएगा वास्को डी गामा, जिसने दोस्तों भारत की खोज की थी। सेकंड क्वेश्चन, भारत में प्रथम पुर्तगाली गवर्नर कौन था? भारत का पहला प्रथम पुर्तगाली गवर्नर कौन था? ये आपको स्टार्टिंग में बता चुके हैं। उन्हीं से चुनिंदा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बचे बचे हैं वो आपके महत्वपूर्ण तथ्य में दोस्तों आपके दर्शाए गए हैं। तो भारत में दोस्तों प्रथम पुर्तगाली गवर्नर कौन था? Francisco de Almeida. Francisco de Almeida Bharat का प्रथम पुर्तगाली गवर्नर था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है, बम्बई का वास्तविक संस्थापक कौन था? इंपॉर्टेंट है ये सारे क्वेश्चन दोस्तों, इंपॉर्टेंट आप लोग लगा लीजिएगा। भारत का, भारत में बम्बई का वास्तविक संस्थापक कौन था? गेरोल्ड आंगियार। गेरोल्ड आंगियार जो था वो बम्बई का वास्तविक संस्थापक था। यदि आपसे पूछा जाए, जो ये देखो आपके एग्जाम में कई बार रिपीट होता है क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं वो हर साल हर वर्ष आपके एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं। जैसे कि कलकत्ता का संस्थापक जॉब चार्नॉक, जॉब चार्नॉक जो है दोस्तों ये कलकत्ता के संस्थापक हैं, जिन्होंने कलकत्ता की स्थापना की। मद्रास का संस्थापक कौन था? तो दोस्तों फ्रांसिस डे। फ्रांसिस डे जो है दोस्तों ये मद्रास का संस्थापक है। ये आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है, क्योंकि ये सभी क्वेश्चंस आपके एसएससी के ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जाम में दोस्तों आ चुके हैं, पूछे जाते हैं, हमेशा दोस्तों पूछे जाते हैं। आप चाहे बिल्कुल छोटे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप बड़े से बड़े एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो उसमें दोस्तों ये क्वेश्चन नॉर्मल से हैं, बन जाते हैं। तो आप लोगों को याद रखना है, एक एक प्रश्न दोस्तों आपके लिए यहाँ से इंपॉर्टेंट रहेगा। सबसे बड़ी बात मैं आप लोगों से ये कहना चाहूँगा कि आप लोग यदि वीडियो को देख रहे हो तो आप दोस्तों वीडियो को कंप्लीट वॉच करना। यदि आपने बीच से स्किप कर दिया ना तो ये समझ लीजिए यदि आपका कोई एक भी पॉइंट यदि मिस हो गया और यदि वो क्वेश्चन आपका एग्जाम में आ गया तो ये समझ लीजिएगा कि आप या तो उस क्वेश्चन को सही करके आओगे या तो आप उस क्वेश्चन को गलत करके आओगे। तो इसलिए आप ऐसी कोई गलती ना करें ताकि दोस्तों आपको वहाँ पे एग्जाम में उन गलतियों का सामना करना पड़े। तो आप लोग दोस्तों वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा, आपका दोस्तों एक एक पॉइंट क्लियर हो जाएगा, आपको एक एक प्रश्न अच्छे से समझ में आ जाएगा। बस आप वीडियो को कंप्लीट वॉच जरूर कीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न है, कुछ दोस्तों यहाँ पे आपके युद्ध दिए गए हैं, कर्नाटक के युद्ध। तो हम कह सकते हैं यहाँ पे कि कर्नाटक के युद्ध हैं, कर्नाटक के युद्ध। अब कर्नाटक युद्ध दोस्तों सबसे पहला आता है प्रथम युद्ध, कर्नाटक का प्रथम युद्ध। ये आपके लिए दोस्तों इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि दोस्तों इसमें आपको तीन युद्ध दिए गए हैं कर्नाटक के। हो सकता है प्रथम पूछ ले, हो सकता है दूसरा पूछ ले, हो सकता है तीसरा पूछ ले। तो आपको दोस्तों तीनों याद रखने हैं। छोटा सा प्रश्न है, आसानी से याद रख सकते हो। आपको याद कैसे रखना है वो भी मैं बताऊंगा। केवल आपको एक सन याद रखनी है और उस सन के ठीक अकॉर्डिंग दोस्तों आपको कंपेयर कर लेना है। कैसे बताता हूँ आपको। जैसे कि कर्नाटक का प्रथम युद्ध कब हुआ था? 1746 ईस्वी से 1748 ईस्वी तक कर्नाटक का प्रथम युद्ध चला। 1746 से 1748 तक चला। यानी कि दोस्तों स्टार्ट कब से हुआ, आपको स्टार्टिंग पॉइंट याद रखना है। तो स्टार्टिंग पॉइंट कितना है दोस्तों? 1746। 1746 दोस्तों है, आपको क्रम से याद रखना है तो आप कभी नहीं भूलोगे। 1746 से स्टार्ट हुआ है, खत्म कब हुआ था? 1748 में। तो आपको क्या पता चला कि 1746 से दोस्तों स्टार्ट हुआ था, तो आप 1746 से ही कंपेयर करो तो 1746 से 1748 तक आपका कर्नाटक का प्रथम युद्ध। उसके बाद 1748 के बाद क्या आया? 1749। तो 1749 के बाद 1754 में दोस्तों कर्नाटक का दूसरा युद्ध चला। कब से? 1749 से 1754। और चौवन के ठीक दोस्तों तीन साल बाद 1757 से स्टार्ट हुआ कर्नाटक का तृतीय युद्ध, जो कि 1763 ईस्वी तक चला। तो एक आप याद रख लीजिए, छियालीस, अड़तालीस, उनचास, चौवन, सत्तावन, तिरसठ, आप ऐसी डिजिट बना के याद रख सकते हो। पहली बार आप यदि पढ़ रहे हो तो थोड़ा आपको दोस्तों अजीब लग रहा होगा। जब आप इन क्वेश्चनों को दोस्तों दो बार तीन बार रिपीट करोगे ना तो आपके दोस्तों ये हैबिट में आ जाएंगे, ऑटोमेटिक याद हो जाएंगे आपको। छियालीस, अड़तालीस, उनचास, चौवन, सत्तावन, तिरसठ। तो 1746 को आप याद रखेंगे और 1746 यदि आपको याद हुआ तो आप 1746 से ही आप दोस्तों तीनों युद्ध आप लोग निकाल सकते हो। 1746 से 1748 ये कितना चला था दोस्तों आपका? लगभग दो साल चला था दोस्तों। कितना चला था दोस्तों? दो साल। और ये आपका दोस्तों पाँच साल लगभग चला। और ये कितना चला था? लगभग छः साल चला दोस्तों। कितना चला? छः साल। यानी कि दो पाँच छः, तो दो पाँच छः का दोस्तों आप डिफरेंट लेके चलेंगे। कर्नाटक का प्रथम युद्ध दो साल बाद दो साल तक चला, द्वितीय युद्ध पाँच साल तक चला, तृतीय युद्ध छः साल तक चला। एक सन याद रख लीजिए 1746, उन्हीं का दोस्तों आप डिफरेंट करके आप लोग उनकी सन निकाल सकते हो। बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है। चलिए अगला पॉइंट आता है दोस्तों प्लासी का युद्ध। प्लासी का युद्ध दोस्तों कब हुआ? ये शायद मैंने आपको कल की भी क्लास में बताया था, लेकिन डिटेल में नहीं बताया था। तो आपको आज लोग आपको सभी को डिटेल में भी क्वेश्चन बताते हैं। प्लासी का युद्ध, प्लासी का युद्ध जो है दोस्तों वो आपका 1757 को हुआ। इसमें आपकी डेट भी पूछ ली जाती है, कई बार सेम डेट पूछी गई। 23 जून 1757 को दोस्तों प्लासी का युद्ध हुआ। कहाँ का युद्ध दोस्तों? प्लासी का युद्ध हुआ। प्लासी की दोस्तों यदि हम लड़ाई की यदि बात करते हैं दोस्तों, प्लासी की लड़ाई में मोहनलाल और वीर महान सॉरी मीर मदान, मोहनलाल और मीर मदान के नेतृत्व में एक छोटी सी सेना नवाब की वफादार रहा करती थी।
जो कि मीर मैदान था वो दोस्तों लड़ते हुए मारा गया था, यानी कि उसका जो मृत्यु है वो दोस्तों युद्ध में हो गई थी। और यदि आपसे पूछ जाए पूछ दिया जाए कि प्लासी किस नदी के किनारे स्थित है, ये आपके लिए एक इम्पोर्टेंट हो सकता है। तो प्लासी जो है दोस्तों ये आपके किस नदी के किनारे स्थित है? ये आपके भागीरथी नदी के किनारे स्थित है, भागीरथी नदी के किनारे स्थित है। ये आपको बुक में भी नहीं मिलेगा, इसलिए बोल रहा हूँ ये एडिशनल पॉइंट आपको नोट करना रहता है। तो यदि एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन कर दे कि प्लासी आपका किस नदी के किनारे स्थित है, तो भागीरथी नदी के किनारे स्थित है। प्लासी का युद्ध की बात करें तो 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को दोस्तों अंग्रेजों तथा बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला, बंगाल का नवाब कौन था दोस्तों? सिराजुद्दौला, इनके बीच हुआ और ये आपके प्लासी नामक स्थान पर युद्ध हुआ था। और प्लासी आपका किस नदी के किनारे स्थित है? भागीरथी की नदी के किनारे स्थित है। तो हम कह सकते हैं, और हाँ एग्जामिनर इतना चालाक है कि थोड़ा सा क्वेश्चन घुमाएगा, पूछेगा कि बताएंगे कि प्लासी का युद्ध किस नदी के तट पर हुआ। समझ रहे हो ना हमारी बात को कि प्लासी का युद्ध किस नदी के तट पर हुआ। अब आप कहोगे कि मैंने तो ये क्वेश्चन एग्जाम में पढ़ा ही नहीं था, बुक में पढ़ा ही नहीं था। अब बुक में पढ़ा क्या, आपको पता होना चाहिए कि प्लासी का जो युद्ध है वो आपका भागीरथी नदी के किनारे हुआ था। किस नदी के किनारे? भागीरथी नदी के किनारे, क्योंकि जो प्लासी है वो दोस्तों आपका भागीरथी नदी के तट पर ही बसा है, और जबकि आपका प्लासी का युद्ध है वो आपका भागीरथी नदी के तट पर ही हुआ था। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है, आप लोगों को मन में ऐसे ही क्वेश्चन दोस्तों आपको बनाने हैं। अगला आता है दोस्तों बक्सर का युद्ध, इंपॉर्टेंट लगाएंगे सभी प्यारे दोस्त। यह दोस्तों आपका युद्ध 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को हुआ था। बक्सर का युद्ध दोस्तों सत्रह सौ चौंसठ को हुआ था। किनके बीच हुआ था? ये बंगाल के नवाब थे मीर कासिम और अवध के नवाब थे शुजाउद्दौला। वो सिराजुद्दौला थे और ये थे दोस्तों शुजाउद्दौला तथा मुगल शासक शाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेना और अंग्रेजों के मध्य यह युद्ध लड़ा गया था, बक्सर का युद्ध। तो याद रखिएगा बक्सर का युद्ध 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को हुआ था। चलिए अगला है दोस्तों आंग्ल मैसूर युद्ध। दोस्तों आंग्ल मैसूर युद्ध की यदि हम बात करते हैं तो दोस्तों आंग्ल मैसूर युद्ध दोस्तों आपका चार हुए हैं। कौन कौन से? प्रथम युद्ध, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ। तो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध कब से कब तक हुआ दोस्तों? सत्रह सौ सड़सठ से स्टार्ट हुआ और सत्रह सौ उनहत्तर तक चला। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध आपका सत्रह सौ अस्सी से सत्रह सौ चौरासी तक चला। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध दोस्तों सत्रह सौ नब्बे से सत्रह सौ बानवे तक चला और चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध आपका सत्रह सौ निन्यानवे में हुआ। तो इसी ट्रिक जो मैंने आपको बताई थी दोस्तों, उसी ट्रिक से दोस्तों कंपेयर करके डिफरेंट निकाल के एक सिंगल सन याद रख के आप दोस्तों सारे युद्ध याद रख सकते हो। अगला है आंग्ल मराठा युद्ध। आंग्ल मराठा युद्ध आपके दोस्तों तीन हुए, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध, द्वितीय और तृतीय। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध दोस्तों आपका सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी से स्टार्ट हुआ था, सत्रह सौ बयासी तक चला। द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध दोस्तों अठारह सौ तीन से स्टार्ट हुआ था और अठारह सौ छह तक चला। और तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध दोस्तों आपका अठारह सौ सत्रह से चला और अठारह सौ अठारह यानी एक ईयर तक आपका यह समाप्त हो गया था, वन ईयर में, तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध। क्लियर, यहाँ तक की बातें आपको समझ में आ गई। चलिए अगले पॉइंट की ओर चलते हैं दोस्तों। अगला पॉइंट है, अगले पॉइंट को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आपको एक पॉइंट आपको बताना चाहूँगा। आपको दोस्तों मैं लगभग छः कंपनियों के नाम बता रहा हूँ, उन छः कंपनियों की स्थापनाएं आपको याद रखनी है। छः कंपनियों के आपको नाम बताऊंगा, आपको उन छः कंपनियों के नाम याद रखने की याद रखनी है। कैसे कि उनकी स्थापना कब हुई थी। जैसे कि ईस्ट इंडिया कंपनी होगी और आपकी अंग्रेजी अंग्रेज़ों की दोस्तों पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी हो गई, इनकी स्थापना दोस्तों कब की गई थी, इनके बारे में दोस्तों आपको बताते हैं। पहला दोस्तों आपको पॉइंट नोट करना है पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी। यदि आप एग्जामिनर आपसे पूछ दिए पूछ दे कि बताएगा पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई, आप लोगों को इसका दोस्तों स्क्रीनशॉट ले लेना है। पुर्तगाली East India company, East India company, उम्मीद है दोस्तों आपको बोर्ड में दोस्तों बिल्कुल सही दिखाई दे रहा होगा। ईस्ट इंडिया कंपनी, पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी, इसको दोस्तों आपको याद रखना यह है दोस्तों आपकी चौदह सौ अट्ठानवे को हुई थी। कब हुई थी दोस्तों? चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी को हुई थी। आपको एक पॉइंट ये याद रखना, ये आपके लिए दोस्तों इंपॉर्टेंट है। ये पॉइंट जो है ना दोस्तों, ये आपके लिए दोस्तों इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा, इंपॉर्टेंट लगाएंगे सभी प्यारे दोस्त। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट है अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी। एक आई थी दोस्तों अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी। कौन सी दोस्तों? अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी। ये भी दोस्तों आपको याद रखना है, जो कि आपको सभी को पता भी होगी। अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी ये आपकी दोस्तों सोलह सौ ईस्वी में आई थी, अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी। इसमें दोस्तों कुछ लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, वो देखते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी इसमें भी दिया गया और ईस्ट इंडिया कंपनी इसमें भी है, तो इन दोनों की दोस्तों जब ईस्ट इंडिया कंपनी एक ही है तो दोस्तों इनकी डेट भी तो स्थापना वर्ष भी एक ही होगी सोलह सौ, जबकि ऐसा दोस्तों बिल्कुल भी नहीं है। ये दोस्तों आपको कन्फ्यूजन करने के लिए है। ये आपकी दोस्तों पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी है और ये आपकी अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी है। अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी जो दोस्तों यह आपकी सोलह सौ में स्थापित हुई थी। कब हुई थी दोस्तों? सोलह सौ ईस्वी में दोस्तों ये आपकी स्थापित हुई थी। तो ये हो गई आपकी दो कंपनियां, पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में स्थापित हुई, अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी दोस्तों आपकी सोलह सौ ईस्वी में स्थापित हुई थी। क्लियर? चलिए तो एक बार आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें। इसके बाद दोस्तों आपको और भी दोस्तों इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने जो कि आपको नोट करने, तो एक बार आप लोग सभी प्यारे दोस्तों इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। अगला है दोस्तों डच ईस्ट इंडिया कंपनी। अब देखिए डचों ने भी दोस्तों अपनी ईस्ट इंडिया कंपनी खोली थी, Dutch East India company. Dutch East India company कब स्थापित हुई थी? डच ईस्ट इंडिया कंपनी, ये भी दोस्तों आपको याद रखना है, ईस्ट इंडिया कंपनी। अब आप कहेंगे क्या ये भी सोलह सौ में? तो ये भी सोलह सौ में नहीं है, क्योंकि ये दोस्तों डचों ने अपनी ईस्ट इंडिया कंपनी खोली थी। कब खोली थी? यह दोस्तों इन्होंने सोलह सौ दो में स्थापित की थी, सोलह सौ दो ईस्वी में, याद रखिएगा सोलह सौ दो ईस्वी में दोस्तों डचों ने अपनी ईस्ट इंडिया कंपनी स्थापित की। इसके बाद दोस्तों आई थी डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी। कौन सी दोस्तों? डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी, याद रखिएगा Danish East India company, Danish East India company.
Danish East India Company इन्होंने दोस्तों कब स्थापित की थी? डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने दोस्तों 1616 ईस्वी में, याद रखिएगा 1616 ईस्वी में डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई थी, डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी। इसके बाद दोस्तों आपकी आई थी फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी। कौन सी दोस्तों? फ्रांसीसी, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी। जब फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी आई तब दोस्तों उसकी स्थापना कब हुई थी? फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह सौ चौंसठ में हुई थी दोस्तों, याद रखिएगा सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई। इसके बाद दोस्तों आई थी आपकी स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी। ये देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी से रिलेटेड ही दोस्तों आपके सारे नाम हैं, एक बार स्क्रीनशॉट ले लेंगे सभी प्यारे दोस्त। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। इसके बाद दोस्तों आपकी कौन सी आई थी? Swedish East India company. तो ये आपके दोस्तों सारे क्वेश्चन जो है ना ये कंफ्यूजिंग वाले थे, अब आपको दोस्तों कंफ्यूज नहीं होगा। आप लोग इनके दोस्तों जितने भी स्थापना वर्ष हैं इनको दोस्तों क्रमानुसार आप लोग लिख लीजिएगा। Swedish East India Company, Swedish East India Company, Swedish East India Company यह दोस्तों आपकी कब स्थापित की गई थी? यह आपको दोस्तों 1731 में। कब? 1731 ईस्वी में दोस्तों यह आपकी स्थापित की गई थी। ये पॉइंट आप लोगों को नोट कर लेना। ये सारे पॉइंट दोस्तों आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जो कि मैं आपको बताना चाहता था। ये छह कंपनी आपको याद रखनी है: पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी, अंग्रेजी East India Company, Dutch East India Company, Danish East India Company, France France East India Company और आपके स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी, याद रखिएगा। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों अपने टॉपिक पर। अगला पॉइंट है दोस्तों सामाजिक सुधार अधिनियम। सामाजिक सुधार अधिनियम जो था दोस्तों इसमें से आपका पहला अधिनियम चला था शिशु वध अधिनियम, जो कि दोस्तों आपका 1804 ईस्वी में चला था। कब चला था? 1804 ईस्वी में। इसके बाद दोस्तों सता सती प्रथा पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। तो यह दोस्तों किस अधिनियम में? सामाजिक सुधार अधिनियम थी, जो कि समाज में दोस्तों जो आपके सुधार होने थे उन अधिनियम को दोस्तों सती प्रथा पर प्रतिबंध लगा दिया गया था अठारह सौ उनतीस ईस्वी में। उसके बाद दोस्तों हिंदू विधवा पुनर्विवाह की अपने हिंदू की जो विधवाएं जो दोस्तों कन्याएं हैं, विधवाएं लोग, विधवाएं स्त्रियां हैं, वो दोस्तों दूसरा विवाह नहीं कर सकती थी। तो दोस्तों हिंदू विधवा पुनर्विवाह यानी कि दोस्तों हिंदू जो विधवा स्त्रियां हैं वो दोस्तों पुनर्विवाह कर सकती हैं। इसकी दोस्तों अधिनियम अठारह सौ छप्पन में दोस्तों पारित हुआ। नेटिव मैरिज एक्ट दोस्तों आपका अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में दोस्तों पारित हुआ और शारदा एक्ट आपका 1930 में दोस्तों पारित हुआ। याद रखिएगा 1930 में दोस्तों पारित हुआ। अगला आता है दोस्तों सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन। यहाँ पे दोस्तों कुछ आपके आंदोलन चले थे जो कि आपके सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन हैं। चलिए एक क्वेश्चन दोस्तों आपका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है जो कि कई बार दोस्तों एग्जाम में पूछा गया है। कौन सा? कि राजा राम मोहन राय को भारतीय नवजागरण का अग्रदूत माना जाता है। क्वेश्चन एग्जामिनर करता है, बताइएगा भारतीय नवजागरण का अग्रदूत किसे माना जाता है? भारतीय नवजागरण का अग्रदूत किसे माना जाता है? तो राजा राम मोहन राय को माना जाता है।
अगला है राजा राम मोहन राय ने सन 1815 ईस्वी में कलकत्ता में आत्मीय सभा की स्थापना की। कहा जाता है, बताएंगे कि 1815 ईस्वी में कलकत्ता में आत्मीय सभा की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने। तो हम कह सकते हैं आत्मीय सभा की स्थापना किसने की? राजा राम मोहन राय ने। और राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म सभा की नामक संस्था की भी स्थापना की थी 1828 ईस्वी में। याद रखिएगा। कहा जाता है कि बताएंगे ब्रह्म सभा समाज की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने। अगला है राजा राम मोहन राय ने दोस्तों संवाद कौमुदी और मिरात उल अखबार का प्रकाशन किया। मिरात उल अखबार और संवाद कौमुदी का दोस्तों प्रकाशन किसने किया था? राजा राम मोहन राय ने। स्वामी दयानंद सरस्वती ने 1875 ईस्वी में बम्बई में आर्य समाज की स्थापना की। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी दोस्तों? स्वामी दयानंद सरस्वती ने। कुछ लोग स्वामी विवेकानंद और दयानंद सरस्वती में इन दोनों में दोस्तों कंफ्यूज हो जाते हैं। विवेकानंद भी आपको ऐसी कंडीशन में ऑप्शन में मिलता है और हम लोग गलत भी कर देते हैं। तो याद रखिएगा, ब्रह्म समाज राजा राम मोहन राय, आर्य समाज स्वामी दयानंद सरस्वती। यदि आपसे पूछा जाए कि प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की थी, तो वो डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग ने की थी। आत्माराम पांडुरंग ने प्रार्थना समाज की दोस्तों स्थापना की थी। अगला पॉइंट है दोस्तों Henry William Derozio. Henry William Derozio ने 1828 ईस्वी में यंग बंगाल आंदोलन का प्रवर्तन किया। यंग बंगाल आंदोलन का दोस्तों प्रवर्तन किसने किया था? हेनरी विलियम डेरोजियो ने। नेक्स्ट आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट, लगाएंगे सभी प्यारे दोस्त, सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? ज्योतिबा फुले ने। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए। सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? ज्योतिबा फुले ने। अगला है स्वामी विवेकानंद ने अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। अब ये पॉइंट आपको समझना है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी, लेकिन जो दयानंद सरस्वती थे उन्होंने दोस्तों आर्य समाज की स्थापना की थी। याद रखिएगा, आप मत भूलिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, सितंबर अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में स्वामी विवेकानंद ने अमेरिका के शिकागो में आयोजित विश्व धर्म सम्मेलन में भारत का दोस्तों नेतृत्व किया था। क्वेश्चन पूछा जाता है, बताएगा अमेरिका के शिकागो में आयोजित सितंबर अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में आयोजित विश्व धर्म सम्मेलन में भारत का नेतृत्व किसने किया? तो दोस्तों स्वामी विवेकानंद ने किया था, याद रखिएगा। अगला पॉइंट पूछ लेता है एग्जामिनर, बताएंगे थियोसोफिकल सोसाइटी, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कब हुई और किसने की? थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की और कब की? तो याद रखिएगा 1875 ईस्वी में मैडम एच पी ब्लावात्स्की और हेनरी स्टील ऑलकॉट द्वारा संयुक्त राज्य अमेरिका में की गई थी। कब दोस्तों? 1875 ईस्वी में। किसने? एच पी ब्लावात्स्की और हेनरी स्टील ऑलकॉट ने। चलिए अगले पॉइंट की ओर चलते हैं दोस्तों। एनी बेसेंट ने बनारस में अठारह सौ अट्ठानवे ईस्वी में सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना की। ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, बताइएगा कि अठारह सौ अट्ठानवे ईस्वी में सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना किसने की थी? एनी बेसेंट ने, याद रखिएगा एनी बेसेंट। अगला है सर सैयद अहमद द्वारा 1875 ईस्वी में अलीगढ़ में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की। मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना किसने की थी? 1875 में सर सैयद अहमद के द्वारा। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, याद रखिएगा। चलिए अगले पॉइंट की ओर चलते हैं दोस्तों। अगला पॉइंट है समाचार पत्र दोस्तों एक नज़र में। एक नज़र में जितने भी दोस्तों आपके अभी तक समाचार पत्र हुए हैं इनको दोस्तों हम देख लेते हैं। समाचार पत्र के बहुत सारे समाचार पत्र दिए गए हैं, इनको भी पढ़ेंगे। इनमें हमें क्या पढ़ना है दोस्तों सुनिएगा। ये दोस्तों आपको ये बताना है, इसमें आपके दोस्तों एक तरफ दिया गया समाचार पत्र और उनके संस्थापक, संपादक और कब हुए, किस स्थान पर हुए और आपके किस भाषा में दोस्तों आपके ये आयोजित हुए हैं, इनके बारे में दोस्तों हम जानेंगे। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें से जो भी इम्पोर्टेंट, इसमें से देखिए आप कहेंगे कि सर ये हमें सारे याद रखने हैं, सारे याद नहीं रखने, जो मैं बताऊंगा सिर्फ वही याद रखना है और वही एग्जाम में आपको मिलेगा। यदि पूछा गया एग्जाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन तो मिलेगा तो वही मिलेगा, इससे बाहर नहीं जाएगा। मैं आपको बताऊं, बस इतने ही आपको दोस्तों याद रखने हैं। जैसे कि यदि हम बात करें टाइम्स ऑफ इंडिया की, जो कि अपने आप में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम का आया हुआ प्रश्न है जो कि आपको याद रखना है। टाइम्स ऑफ इंडिया एक समाचार पत्र है जिसके दोस्तों संस्थापक है रॉबर्ट नाइट। आपको याद रख लेना है, टाइम्स ऑफ इंडिया के संपादक रॉबर्ट नाइट। और अगला प्रश्न क्या रखना है आपको, किस वर्ष दोस्तों ये आयोजित हुआ? अठारह सौ इकसठ में। कहाँ से? बम्बई से आयोजित हुआ। और ये आपका किस भाषा में टाइम्स ऑफ इंडिया आयोजित किया गया? तो ये आपका अंग्रेजी भाषा में आयोजित किया गया। ये पॉइंट आपको याद रखना है। अगला है स्टेटमेंट, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट रहेगा वो मैं आपको बता दूंगा। जैसे कि आपका टाइम्स ऑफ इंडिया सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। इसको आप लोग कॉपी में नोट बनाकर भी लिख लीजिएगा। स्टेट्समैन है रॉबर्ट नाइट, संस्थापक हैं। अट्ठारह सौ अठहत्तर में दोस्तों इसकी स्थापना, स्थापना वर्ष है। और यह कलकत्ता से दोस्तों आपका आयोजित हुआ था। कहाँ से? कलकत्ता से। और यह भी दोस्तों आपका अंग्रेजी भाषा में आयोजित है। अगला है दोस्तों इंग्लिशमैन। इंग्लिशमैन दोस्तों इसके संस्थापक है रॉबर्ट नाइट और यह अट्ठारह सौ ग्यारह में दोस्तों स्थापित हुआ कलकत्ता से और यह भी आपका अंग्रेजी भाषा में वर्णित है। नेक्स्ट है दोस्तों मद्रास मेल। मद्रास मेल एक समाचार पत्र है जो कि चार्ल्स लॉबसन ने दोस्तों इसको संपादक हैं और उन्नीस सौ अट्ठाईस में दोस्तों इसको आयोजित किया मद्रास से अंग्रेजी भाषा में। इसके बाद है पायनियर, इसको इंपॉर्टेंट लगाएंगे। पायनियर समाचार पत्र मोस्ट इंपॉर्टेंट लगाएंगे। पायनियर के दोस्तों संस्थापक हैं जॉर्ज एलन, जिन्होंने दोस्तों अठारह सौ पैंसठ में दोस्तों इसको प्रकाशित किया और इसको इलाहाबाद से प्रकाशित कर अंग्रेजी भाषा में इसको प्रकाशित किया। अगला है दोस्तों civil and military gazette. Civil and military gazette इसके संस्थापक हैं दोस्तों रॉबर्ट नाइट, जिन्होंने दोस्तों अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में लाहौर से अंग्रेजी भाषा में इसका प्रतिपादन किया। अमृत बाजार पत्रिका इंपॉर्टेंट लगाएंगे सभी पर दोस्तों। अमृत बाजार पत्रिका मोतीलाल घोष के दोस्तों संपादक थे इसके और अठारह सौ अड़सठ से अठारह सौ अठहत्तर में इसकी स्थापना वर्ष है। कलकत्ता से दोस्तों यह संपादित हुआ और यह बंगाल, बंगला भाषा और अंग्रेजी दो भाषाओं में दोस्तों यह आयोजित किया गया। अठारह सौ अड़सठ में दोस्तों बंगला भाषा में और अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में अंग्रेजी भाषा में दोस्तों मोतीलाल घोष द्वारा अमृत बाजार पत्रिका समाचार पत्र का संपादन किया गया।
अगला है सोम प्रकाश, मोस्ट इंपॉर्टेंट लगाएंगे सोम प्रकाश। जो उतना आपको मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊं ये आपको नोट बना के अपनी कॉपी में याद रखना है। सोम प्रकाश समाचार पत्र के ईश्वर चंद्र विद्यासागर इसके संस्थापक थे, संपादक थे, जिन्होंने दोस्तों अठारह सौ उनसठ ईस्वी में दोस्तों इसकी स्थापना करके कलकत्ता से बंगला भाषा में दोस्तों इस समाचार पत्र का प्रतिपादन किया। बंगवासी समाचार पत्र के संस्थापक हैं जोगेंद्र जोगिन जोगिंदर नाथ बोस, जिन्होंने दोस्तों अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में कलकत्ता से बंगला भाषा में दोस्तों इन्होंने आयोजित किया। चलिए अगला पॉइंट है हिंदू। हिंदू समाचार पत्र का मोस्ट इंपॉर्टेंट लगाएंगे सभी पर दोस्तों। हिंदू हिंदू जो है दोस्तों इसके दोस्तों संपादक हैं वीर राघवाचारी, जिन्होंने दोस्तों अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में मद्रास से अंग्रेजी भाषा में दोस्तों इन्होंने समाचार पत्र को संपादित किया। केसरी मराठा इंपॉर्टेंट लगाएंगे सभी प्यारे दोस्त। तिलक प्रारंभ से लेकर आगरकर के सहयोग से अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में बम्बई से मराठी और अंग्रेजी भाषा में संपादित किया। एक और है दोस्तों आपका हिंदू समाचार पत्र जिसको रानाडे ने लॉन्च किया था अठारह सौ अठहत्तर से अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में मद्रास से अंग्रेजी भाषा में। नेटिव ओपिनियन, यह दोस्तों नेटिव ओपिनियन जो है दोस्तों यह बी एन मांडलिक दोस्तों इसके संपादक रहे हैं। अठारह सौ चौंसठ में इसका संपादन किया बम्बई से अंग्रेजी भाषा में। बंगाली को इंपॉर्टेंट लगाएंगे सभी पर तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा अठारह सौ उन्यासी ईस्वी में कलकत्ता से अंग्रेजी भाषा में इसका प्रतिपादन किया गया। भारत मित्र मोस्ट इंपॉर्टेंट लगाएंगे सभी पर दोस्त माल मुकुंद बाल मुकुंद गुप्त जो है इसके दोस्तों संपादक हैं। अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में इन्होंने कलकत्ता से हिंदी भाषा में इसका प्रतिपादन किया। हिंदुस्तान मोस्ट इंपॉर्टेंट लगाएंगे मदन मोहन मालवीय और प्रताप नारायण मिश्र के द्वारा उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में कालांकर उत्तर प्रदेश से हिंदी भाषा में आयोजित किया गया। बम्बई दर्पण जो है दोस्तों आपका बाल शास्त्री के द्वारा संपादित किया गया अठारह सौ बत्तीस ईस्वी में बम्बई से मराठी भाषा में। कॉमनवील मोस्ट इंपॉर्टेंट लगाएंगे सभी प्यारे दोस्त, एनी बेसेंट के द्वारा इसको संपादित किया गया उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में अंग्रेजी भाषा में। अगले पॉइंट पर चलते हैं। अगला दोस्तों कवि बचन सुधा मोस्ट इंपॉर्टेंट, कवि बचन सुधा भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा है अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में उत्तर प्रदेश में हिंदी भाषा से। हरिश्चंद्र मैगजीन मोस्ट इंपॉर्टेंट लगाएंगे। हरिश्चंद्र मैगजीन भारतेंदु हरिश्चंद्र ही दोस्तों इसके संपादक रहे हैं। अठारह सौ बहत्तर में इसकी स्थापना की, उत्तर प्रदेश से हिंदी भाषा में इन्होंने इसके संपादित किया। हिंदुस्तान स्टैंडर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट लगाएंगे, सच्चिदानंद सिन्हा की है, अठारह सौ निन्यानवे में इसको संपादित किया पटना से अंग्रेजी भाषा में। ज्ञान प्रदायिनी नवीन चंद्र राय ने इसको संपादित किया अठारह सौ छाछठ ईस्वी में कलकत्ता से हिंदी भाषा में। हिंदी प्रदीप मोस्ट इंपॉर्टेंट लगाएंगे, हिंदी प्रदीप मोस्ट इंपॉर्टेंट बालकृष्ण भट्ट की है दोस्तों ये, और इन्होंने अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी में उत्तर प्रदेश से हिंदी विश्वविद्यालय हिंदी भाषा में दोस्तों इन्होंने संपादित किया। इंडियन रिव्यू जो है जी ए नेटेसन जो इसके संपादक रहे हैं, मद्रास से दोस्तों इन्होंने अंग्रेजी भाषा में संपादित किया। यंग इंडिया मोस्ट इंपॉर्टेंट लगाएंगे महात्मा गांधी के, Young India, Navjivan, Harijan, Independence, Harijan, Young India, Navjivan, Harijan, ये तीनों दोस्तों महात्मा गांधी के हैं, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आठ अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस को महात्मा गांधी ने यंग इंडिया और नवजीवन की सत्रह अक्टूबर सात अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस को हरिजन पत्रिका इन्होंने ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ तैंतीस को आयोजित की। आपकी यंग इंडिया अहमदाबाद से, नवजीवन अहमदाबाद से और हरिजन पूना से।
यंग इंडिया अंग्रेजी भाषा में संपादित की, नवजीवन हिंदी और गुजराती भाषा में, और हरिजन आपकी हिंदी और गुजराती भाषा में इन्होंने सब प्रकाशित की। अगला इंडिपेंडेंस मोस्ट इंपॉर्टेंट लगाएंगे, ये दोस्तों मोतीलाल नेहरू के द्वारा दोस्तों इन्होंने संपादित किया 1919 में दोस्तों इलाहाबाद में अंग्रेजी भाषा में। आज ये इंपॉर्टेंट है जो कि शिव प्रसाद गुप्त इसके संस्था संपादक रहे हैं और 1920 ईस्वी में दोस्तों इसको स्थापित किया वाराणसी से हिंदी भाषा में। हिंदुस्तान टाइम्स मोस्ट इंपॉर्टेंट है, के एम पन्निकर इसके संपादक हैं। 1920 में दिल्ली से दोस्तों अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित किया। नेशनल हेराल्ड दोस्तों एक समाचार पत्र है जिसको जवाहरलाल नेहरू ने 1938 ईस्वी में दिल्ली से अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित किया। Udant Martand very very most important है, जुगल किशोर द्वारा रचित है, ये समाचार पत्रिका है। 1826 ईस्वी में इसको लॉन्च किया था कानपुर से हिंदी प्रथम भाषा में। द ट्रिब्यून ये दोस्तों सर दयाल सिंह मजीठिया, सर दयाल सिंह मजीठिया के द्वारा दोस्तों द ट्रिब्यून नामक पत्रिका को दोस्तों संपादित किया गया 1870 ईस्वी में। ये क्लियर नहीं है दोस्तों कि 1870 है क्योंकि दोस्तों इसमें इन्वर्टेड कॉमा, वैसे 1870 ही इसका राइट आंसर हो जाएगा। चंडीगढ़ से अंग्रेजी भाषा में संपादित किया। अल हिलाल और अल बिलाग ये दोनों दोस्तों मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की दोस्तों पत्रिका हैं, जो कि अल हिलाल जो है 1912 में, अल बिलाग 1913 में। कलकत्ता से दोस्तों इन्होंने उर्दू भाषा में दोस्तों संपादित किया दोनों पत्रिकाओं को। कामरेड जो है दोस्तों और हमदर्द, कामरेड जो है इम्पोर्टेंट है, हमदर्द ये भी इम्पोर्टेंट है। ये दोस्तों मोहम्मद अली जौहर के संपादित संपादन में हुआ। 1911 से 14 में दोस्तों कॉमरेड का संपादन अंग्रेजी भाषा में हुआ और आपका हमदर्द दोस्तों पत्रिका का संपादन उर्दू भाषा में मोहम्मद अली जौहर के द्वारा किया गया। प्रताप पत्र जो है दोस्तों आपका गणेश शंकर विद्यार्थी के द्वारा संपादित किया गया 1910 में कानपुर से हिंदी भाषा में। गदर के पत्र का संस्थापक गदर पार्टी के द्वारा किया गया 1913 से 14 में सैन फ्रांसिस्को में अंग्रेजी और पंजाबी भाषा में। इसके बाद है दोस्तों हिंदू पैट्रियाट, मोस्ट इंपॉर्टेंट लगाएंगे सभी प्यार दोस्त। हिंदू पैट्रियाट जो है दोस्तों वो हरिश्चंद्र मुखर्जी के द्वारा रचित एक संपादित किया गया है 1955 में दोस्तों सैन फ्रांसिस्को में अंग्रेजी भाषा में, अंग्रेजी भाषा में किया गया था दोस्तों, याद रखिएगा। ये थे दोस्तों आपके समाचार पत्रिका, जो कि हमने एक नज़र में जितने भी दोस्तों इंपॉर्टेंट समाचार पत्रिका थी उनके बारे में हमने आप लोगों से डिस्कस किया। उम्मीद है दोस्तों आपको यहाँ तक की बातें समझ में आ चुकी होंगी। चलिए अगला पॉइंट हमारा यहाँ से स्टार्ट होता है दोस्तों अट्ठारह सौ सत्तावन का विद्रोह। इसकी चर्चा हम आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में करेंगे दोस्तों। तो आज की क्लास को मैं यहीं तक रखेंगे क्योंकि दोस्तों हमें आगे भी दोस्तों नेक्स्ट क्लासों को देखना है। तो आज की जो क्लास को हम यहीं तक रखेंगे, अट्ठारह सौ सत्तावन का विद्रोह को हम नेक्स्ट क्लास में इसकी चर्चा करेंगे। नेक्स्ट क्लास आपका टॉपिक यहीं से स्टार्ट होगा, यहीं से अट्ठारह सौ सत्तावन विद्रोह की क्रांति के बारे में हम आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। तो चलिए दोस्तों, क्लास कैसी लगी तो कमेंट बॉक्स में आप लोग ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन जरूर कर लें ताकि दोस्तों आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर आपको सामान्य ज्ञान से जुड़ी सभी महत्वपूर्ण जानकारियाँ, सभी महत्वपूर्ण पुस्तकों का कंप्लीट सॉल्यूशन करवाया जाता है। तो प्लीज़ दोस्तों आप लोग हमारा सपोर्ट कीजिएगा। वैसे ही दोस्तों हम आप लोगों के लिए बेहतर से बेहतर कंटेंट प्रोवाइड कराते रहेंगे। आप जिस भी पुस्तक का सॉल्यूशन बोलोगे मैं आपके लिए कंटिन्यू लाता रहूँगा, लेकिन कुछ पुस्तकें अभी बाकी हैं जिनको कंप्लीट होना है, तो जैसे वो कंप्लीट हो जाएंगी तो आप लोगों की जो भी रिक्वायरमेंट हो किसी भी बुक का सॉल्यूशन कराने की, तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में या टेलीग्राम में पर्सनल मैसेज के माध्यम से आप लोग हमें बता सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज की क्लास को यहीं पे एंड करते हैं। कल की क्लास में मिलेंगे अठारह सौ तिरावन के विद्रोह के बारे में। तो तब तक के लिए आप सभी प्यारे दोस्तों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।